नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Jobs Today में। दोस्तों आज की वैकेंसी है यूको बैंक की तरफ से नई रिक्रूटमेंट आई है 2020 की। इसके बारे में हम लोग फुल डिटेल में बात करेंगे। एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया लेवल पे वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। लास्ट डेट इसकी जो है वो 17 नवंबर 2020 है। आपको मैं प्रॉपर सभी जानकारी ए टू जेड दे दूंगा जिसके आधार पे आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप लोग जो है शेयर अपने दोस्तों में ज़रूर कीजिएगा। चलिए आपको लेकर चलते हैं और सभी जानकारी देते हैं। अब दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं, ये यूको बैंक की तरफ से जो वैकेंसी है वो ऑफिसर एसओ की रिक्रूटमेंट 2020 की है। यहाँ पे स्पेशलिस्ट जो है वो ऑफिसर एसओ की है। Starting Date जो है दोस्तों वो 27 अक्टूबर से 2020 से है और लास्ट डेट यहाँ पे देख सकते हैं 17 नवंबर तक है। फ़ी जो है वह लास्ट डेट पेमेंट करने का वो भी आपको 17 नवंबर दिया गया है। अवेलेबल जो है Admit Card और एग्जाम डेट अभी नहीं है, बहुत जल्द आएगी, जैसी ही आएगी तो हम आपको बता देंगे। जो जनरल और अदर कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस है वह ग्यारह सौ अस्सी रुपया है और एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पे जो है वह एक सौ ही अठारह रुपया रखा गया है। ऑनलाइन मोड से आप फ़ी पेमेंट कर सकते हो। अगर साथ में बात करें जॉब लोकेशन की, ऑल इंडिया लेवल पे है। अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो इस वैकेंसी को आप अप्लाई कर सकते हो। जो आपकी एज लिमिट है वो 1 सितंबर 2020 से की जाएगी। मिनिमम एज जो है 20 साल और मैक्सिमम जो है वह 38 साल तक है। एज में आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगी जो जिसकी कैटेगरी के हिसाब से होगी। अब दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे जो है सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए जो वैकेंसी है उसमें आपको जो है बैचलर डिग्री कहा गया किसी भी स्ट्रीम से, साथ में जो है आपको 60% मार्क्स और रिलेटेड जो है यहाँ पे पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस आपकी जो है यहाँ पे रिक्वायर्ड है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। साथ में अगर बात करें इंजीनियर्स के लिए यहाँ पे, तो कैंडिडेट के पास बीई या बीटेक डिग्री होना चाहिए सिविल से, इलेक्ट्रिक या वी अर्थ से जो तो आप अप्लाई कर सकते हो और साथ में 60% यहाँ पे मार्क्स मांगी गई है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। उसका इकोनॉमिस्ट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं मांगा गया मास्टर डिग्री जो है इन इकोनॉमिक्स, ठीक है, और साथ में 60% मार्क्स होना चाहिए और यहाँ पे 2 साल का जो है वह एक्सपीरियंस मांगा गया है। या अगर आपने पीएचडी कर रखा है इकोनॉमिक्स से तभी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे बात करें स्टैटिस्टिशियन के लिए, तो दोस्तों कैंडिडेट्स के पास यहाँ भी जो है वो मास्टर डिग्री मांगी गई है इकोनॉमिक्स से और जो है स्टैटिक्स से अगर आपने जो है अप्लाई करना चाहे तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास जो इकोनॉमिक्स में जो है वह 60% जो है मार्क्स है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। IT officer के लिए जो है बीई या बीटेक वाले जो भी कैंडिडेट होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं और कंप्यूटर साइंस वाले अगर हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं या टेली कम्युनिकेशन से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, साथ में जो 60% मार्क्स है, या आप अगर एमएससी कर रखें तो आप अप्लाई कर सकते हैं। 3 साल की जो है और यहाँ पे जो है आपका जो है किसी न किसी जो है वह जो आपकी डिग्री होगी उसमें सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, साथ में वन ईयर एक्सपीरियंस के साथ यहाँ पे रिक्वायर्ड है। अब बात करें सी ए या सी एफ ए के लिए, तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाह रहे हैं तो उनका जो है वह तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है सी ए में या सी एफ ए में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई जो है आपका परसेंटेज जो है यहाँ पे नहीं रखा गया जो आपका इतना परसेंट होना चाहिए, तो आप लोग इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल हो गए। अब यहाँ पे अगर बात करें सी ए और सी एफ ए में जो एम एम एस जी एस जो है यहाँ पे टायर टू का है, उसमें आप लोग देख सकते हैं अकाउंटेंट के लिए जो वैकेंसी है उसमें अगर आपने सी ए या सी एफ ए कर रखा है, मिनिमम जो है थ्री इयर्स का जो एक्सपीरियंस है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं आप अप्लाई कर कैसे सकते हैं, तो आप सबको जो है यहाँ पे सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। सत्रह नवंबर दो हज़ार बीस से पहले आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी खासी यहाँ पे वैकेंसी है। सैलरी आपकी जो काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी मिल रही है। आपकी सैलरी यहाँ पे जो है वह करीब जो है अड़तालीस हज़ार प्लस जो है आपकी सैलरी यहाँ पे जो है वह दी जाएगी पर मंथ। तो इस चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आपको किसी भी चीज़ में इसमें अगर इस वीडियो में अगर डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या हमसे बात करना चाह रहे हैं तो आप मेरे इंस्टा I D ग्राम पे आके हमसे भी बात कर सकते हैं। और वैसे आपको सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जाके आप लोग चेकआउट जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।